Question number 1 of exercise 2.5, which is greater. इसका एक बहुत ही सिंपल सा मेथड है, बहुत सारे मेथड है, उनमें से सबसे सिंपल मेथड मैं आपको बता रहा हूं और आप कुछ ही सेकंड्स में उसको सॉल्व कर पाएंगे। फर्स्ट पार्ट है इसका 0.5 और 0.05। आपको चेक ये करना है, नंबर आपको कैसे चेक करने हैं, देखिए विच इज ग्रेटर. पॉइंट से पहले नंबर है 0 और यहाँ पर भी है 0, ये दोनों इक्वल हैं। आगे चलिए, पॉइंट के बाद में फर्स्ट नंबर यहाँ पर 5 है, सेकंड नंबर यहाँ पर 0 है, और 5 और 0 में से कौन बड़ा होता है, 5। तो आपको और कुछ नहीं करना, 0.5 is greater than 0.05। दो तीन पार्ट इसके देखेंगे आपके क्लियर हो जाएगा माइंड में। सेकंड पार्ट देखिए इसका 0.7 और 0.5। पॉइंट से पहले के नंबर देखिए 0 0 इक्वल, पॉइंट के बाद में एक एक अंक है, ये 7 है, ये 5 है। 7 और 5 में से कौन सा बड़ा होता है, 7, तो 0.7 is greater than 0.5। Third part देखिए इसका 7 और 0.7। अब यहाँ तो पॉइंट है, जो पहले नंबर दिया है उसमें पॉइंट नहीं है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं 7.00, कुछ भी लिख दें, 7.0 लिख दें, इसके आगे आप 1 0 लगाएं, 10 0 लगाएं, कोई इसका मीनिंग नहीं है, ये सेम ही होते हैं। तो ये मतलब नंबर में पहले पॉइंट नहीं लगा हुआ है पॉइंट, तो इसका मतलब वो पॉइंट से पहले की संख्या आप मानेंगे, पहले का नंबर होगा। तो यहाँ पर है पॉइंट से पहले 7, यहाँ पर है पॉइंट से पहले 0, 7 और 0 में से कौन बड़ा होता है, 7। बस आपको आगे देखना ही नहीं है। फोर्थ देखिए 1.37 और 1.49, पॉइंट से पहले 1 1 इक्वल है दोनों में। पॉइंट के बाद में फर्स्ट नंबर देखिए 3 4, 3 और 4 में से कौन सी संख्या बड़ी है, 4, तो ये संख्या बड़ी होती है। अब इसके आगे जैसे 1 पॉइंट एक नंबर बताता हूं आपको, 24.134 और एक नंबर लिख रहा हूं मैं 24.12999, ये लिख दिया मैंने। इनमें से कौन सा नंबर है वो ग्रेटर है, आपको ये बताना है। पॉइंट से पहले 24 24 इक्वल है, पॉइंट के बाद में फर्स्ट नंबर 1, यहाँ पर 1 इक्वल है, पॉइंट के बाद में सेकंड नंबर देखिए यहाँ पर 3, यहाँ पर 2, 3 और 2 में से कौन सा नंबर बड़ा होता है, 3, तो ये संख्या ग्रेटर है। अब इसके आगे आप कितनी बार 9 लिखें, 8 लिखें, 7 लिखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये नंबर बड़ा नहीं हो सकता इससे। तो ऐसे आपको चेक करना है। फिफ्थ पार्ट देखिए इसका 2.03 एंड 2.30, पॉइंट से पहले 2 2 इक्वल, पॉइंट के बाद में फर्स्ट नंबर 0, यहाँ पर 3, तो 0 और 3 में से 3 इज ग्रेटर नंबर, तो आपने इसको ग्रेटर बता दिया। और लास्ट है 6 इसका, ये भी इजी सा है, 0.8 और 0.88।
पॉइंट से पहले जीरो जीरो इक्वल, पॉइंट के बाद में फर्स्ट नंबर एट, यहाँ पर एट इक्वल। अब यहाँ पर कोई नंबर नहीं है, मैंने आपको बताया सेवन पॉइंट वन है, इसके आगे आप वन बार जीरो लिखे हैं या टेन टाइम्स जीरो लिखें, कितने भी जीरो लिखें, ये नंबर वही रहता है। सेवन पॉइंट वन में और इस ऊपर वाले नंबर में कोई डिफरेंस नहीं है, ये सेम है। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट एट है तो यहाँ आप कितने भी जीरो लगा सकते हैं, यहाँ आपने जीरो लगा दिया। First number zero zero equal, point के बाद में second number eight eight equal, point के बाद में पॉइंट के बाद में first number sorry eight eight equal, और पॉइंट के बाद में सेकंड नंबर जीरो, यहाँ पर एट। तो जीरो और एट में से कौन से नंबर ग्रेटर है, जीरो पॉइंट एट एट। ये बिल्कुल इजी इजी सा प्रोसेस है। और भी जैसे मैं कोई एग्जांपल इसका बता देता हूँ, one two four point three two eight और एक नंबर मैंने लिख दिया one two four point three two seven five nine. One two four one two four equal है, तीन नंबर तक आप देखेंगे, चेक करेंगे, इक्वल मिलेंगे। पॉइंट के बाद में first number three three equal है, सेकंड नंबर टू टू इक्वल है, third number eight seven, eight is greater than seven. इसके आगे क्या नंबर लिखे हैं आपको कोई मतलब नहीं है, ये ये नंबर इससे बड़ा कभी हो नहीं सकता। आप कितनी भी आप कितने भी आगे डिजिट लिख दें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये थी प्रोसेस। और सबसे जो इजी मेथड है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। और बहुत सारे मेथड होते हैं जिसमें पॉइंट को आप रिमूव करके और नीचे वन जीरो टेन लिखें, वन डबल जीरो हंड्रेड लिखें, वो भी एक प्रोसेस है, लेकिन वो इससे लेंथी प्रोसेस है। ये सबसे शॉर्ट प्रोसेस है और इससे आप चाहे कितना ही बड़ा नंबर हो, आप कुछ सेकंड्स में उसको पता लगा सकते हैं। यदि आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँगा।